हलो प्रेंट वेलकम बैक टू माई चैनल कैसे हो आप लिग तो आज आपके साथ में सेयर करेंगे नौरात्री स्पैसल रेसिपी तो चलिए फिर रेसिपी सेयर करते हैं सबसे पहले तो हम चटनी बना लेते हैं तो चटनी बनाने के लिए हमने यहाँ पर एक मुट्टी के लग एक अपके लग में हमने सिंगाडे का आटा ले लिया इसमें एक से डेड़ जो हम आलू डालेंगे यह उबला हुआ अलू है तो इसे जो है हमें आटे में अच्छी तरह से मैस कर लेना है मिक्स कर लेना यहाँ पर हम डाल मिस बॉडर डाल देंगे आधा चमल से थोड़ा कम जो हमने लाल मिस डाली है जो वरत में नमक खाया जाता है वो हमने ले लिया है और थोड़ी सी कटी हुई हमने अद्रक डाल दी है अब जो है सारी चीजों को हमें अच्छे से हांस से जो है मिक्स कर लेना है तो यहाँ पर हमने जो है सारी चीजों को अच्छे से मिक्स कर लि न है उसके बाद में हमें इसको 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 इसकी पना लियाना इस तरह से लंबा कट कर लेना है तो आप जो है ज़सYour काटी है चाकु से तो उसमें ना थोड़ा सा गी लगा लीजिए या जो भी आप रत में खाते हो और वो लगा लीजिए तो यहां पर जो हमने इसको कट कर लिया इस तरह से हमें इसको जो है कट कर लेना है तो यहां पर हमने कट कर लिया दूसरी प्लेट में रख लेते हैं उस जो है ढाल दिया उसके बाद में हमें इसमें डाल कर जो है इसको फ्राई कर लेना है घंचे फिरा में लगब जो हैं अप्राई पर निकाल लेते हैं आप इसको finger chips से भी कह सकते हो क्योंकि उसी की तरह यह लगता है तो यह पख चुका है तो इसे हम जो हम निकाल लेती सी तरह से हमारे जो बचे हुए हैं उने भी प्राई कर लेते हैं तो यहां पर जो हमारे बनके तयार हो गया हैं व्रतवाले इसको आप चाय के साथ में सर्व कीजिए तो खाने में बहुत टेश्टी लगते हैं अगर आपको जल्दी बना कर कुछ खाना है अच्छा साथ तो आप इसको चाय के साथ में सर्व करें